आप सभी लोग देखते हैं कि 21 जून को यानी कि आज के दिन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर आप देखिए सिविल सर्विस की या स्टेट PCS की या वनडे एग्जाम की, तब मुझे लगता है इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास होना चाहिए। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं तब भी मुझे लगता है कि योग yoga से आप लोगों को जुड़ा रहना चाहिए। और आजकल आप देख रहे हैं जिस तरह की परिस्थिति बनी हुई है, जिस तरह से हमारा रहन सहन होने लगा है, खान पान होने लगा है, तो अधिकतर लोग आप देखते हैं कि परेशान दिखते हैं, नाखुश देखते हैं। कई लोग आप देखते हैं कि हृदय रोगी हैं, कई लोग आप देखते हैं कि डायबिटीज रोगी हैं, कई लोगों को आप लोग देखते होंगे कि डिप्रेशन में रहते हैं, अवसाद में रहते हैं, एंजाइटी में रहते हैं। तो इन सब से छुटकारा पाने का भी एक उपाय हो सकता है। तो आज हम लोग इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और आप सभी लोगों को भी yoga day की, योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और ये पूरी दुनिया में मनाया जाता है। क्या पूरी दुनिया में मनाया जाता है? देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इस पर पृथ्वी पर आप देखेंगे एशिया में ये हमारा प्यारा भारत आपको देखने को मिलता है। तो अगर हम लोग इसकी शुरुआत की बात करें कि अंतर-, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत कब से हुई, कैसे हुई, तो आप देखेंगे, क्या देखेंगे आप लोग कि विश्व स्तर पर सबसे पहले 2015 में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन किया गया था। अगर आप लोगों से क्वेश्चंस पूछे कि पहली बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया था, तो ये 2015 में मनाया गया था। और आप देखेंगे कि 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के उनहत्तरवें सत्र के दौरान एक प्रस्ताव पारित करके 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस विश्व योग दिवस के रूप में मनाने के लिए मान्यता दी गई थी। और आप लोगों को बता दूं कि संयुक्त राष्ट्र की अगर हम लोग बात करते हैं ना, तो यूनाइटेड नेशंस की बात होती है। 24 अक्टूबर 1945 में उस संस्था की स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में उसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इस तरह की जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उनके बारे में भी आप लोगों को एक सामान्य जानकारी रखनी चाहिए, क्योंकि उनसे भी हर साल आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा के सत्र को संबोधित करते हुए भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व में योग को पहचान दिलाने, योग की महत्ता से विश्व की को अवगत कराते हुए संयुक्त राष्ट्र महासभा के इस सत्र को विश्व, विश्व योग दिवस घोषित किए जाने से संबंधित प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था। और प्रधानमंत्री की इस अपील के बाद संयुक्त राष्ट्र महासभा के 123 सदस्यों की इस बैठक में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के प्रस्ताव को रखा गया, जिसमें आप देखिए 177 देशों के प्रतिनिधियों द्वारा इस, इस प्रस्ताव पर हस्ताक्षर कर इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई थी।
तो आप देखेंगे कि 2014 में दिसंबर में मंजूरी मिलती है और अगले साल 21 जून 2015 को पहली बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अब आप लोगों के दिमाग में एक सवाल और आ रहा होगा कि आखिर 21 जून क्यों ही चुना गया, 21 जून को ही क्यों चुना गया? तो आप देखिए, भारतीय संस्कृति एवं परंपरा के अनुसार ग्रीष्म संक्रांति के बाद सूर्य दक्षिणायन हो जाता है और जिसके बाद 21 जून वर्ष का सबसे बड़ा दिन माना जाता है। और 21 जून को सूर्य, सूर्य कुछ शीघ्र उगता है और देर से डूबता है, यानी कि जल्दी आ जाता है और देर से जाता है। भारतीय परंपरा में दक्षिणायन के समय को आध्यात्मिक विद्या प्राप्त करने के लिए बेहद अनुकूल समय माना जाता है, ये आप लोग याद रखिएगा। और इसीलिए 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस विश्व योग दिवस के रूप में मनाने की मान्यता दी थी। क्या की थी? मान्यता दी थी। अब देखिए, बात आती है थीम की, तो मुझे लगता है कि थीम यानी कि जो विषय रहता है इसके बारे में भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। तो 2022 के लिए क्या थीम थी? मानवता के लिए योग। और 2023 के लिए थीम क्या है, विषय क्या है? वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग। वसुधैव कुटुंबकम का अर्थ होता है धरती ही परिवार। यह थीम एक पृथ्वी, एक परिवार और एक भविष्य के लिए हमारी साझा आकांक्षा को बहुत खूबसूरती से दर्शाती है। तो 2023 की थीम आप लोगों को जरूर याद रखना है। कई बार क्या रहता है कि पिछली थीम पूछ लेती है, 2022 की भी पूछ लेगी आपसे। तो 2022 की है मानवता के लिए योग और इस बार की रखी गई वसु, वसुधैव कुटुंबकम के लिए yoga. तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप देखें कि 2015 में जब शुरू हुआ था ये, तो नई दिल्ली में राजपथ पर आयोजित पहले योग दिवस समारोह के दौरान दो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए गए थे। यह 35,985 लोगों के साथ दुनिया का सबसे बड़ा योग सत्र था। इसमें आप देखिए 84 राष्ट्रों के लोगों द्वारा हिस्सा लिया गया था। कितना? 84 राष्ट्रों के द्वारा। yoga का महत्व क्या है, योग दिवस या इसका महत्व क्या है? तो आप देखेंगे कि योग, योग एक प्राचीन शारीरिक और मानसिक आध्यात्मिक अभ्यास है जिसकी उत्पत्ति भारत में हुई थी और हमारे ऋषि मुनि हजारों साल पहले से करते आ रहे हैं। और कहते हैं कि योग या yoga करना ये आत्मा को परमात्मा से मिलाता है, हमें अपने आप से मिलने का मौका देता है। योग शब्द संस्कृत से लिया गया है और इसका अर्थ जुड़ना अथवा शरीर और चेतना के मिलन का है। आज यह दुनिया भर में विभिन्न रूपों में प्रचलित है और लोकप्रियता लगातार बढ़ रही है। और क्वारंटाइन और आइसोलेशन में कोविड नाइन्टीन रोगियों के मनोसामाजिक देखभाल पुनर्वास में योग ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी अपने सदस्य देशों को योग का अभ्यास करने के लिए कहा और आप देखें कि इसे वर्ष 2018 से 2030 की शारीरिक गतिविधि के लिए अपनी वैश्विक कार्य योजना में शामिल भी किया। यहाँ देखिए डब्ल्यू एच ओ की बात हो रही है।
इसके बारे में भी आप लोगों को याद रखना है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहा हूं, 7 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा और 7 अप्रैल को आप लोग विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाते हैं, ठीक है। अगर आप हम लोग बात करें कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के महत्व की, तो आप देखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस योग अभ्यास योग अभ्यास द्वारा शारीरिक और मानसिक कल्याण के लिए इसके समग्र दृष्टिकोण के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का उद्देश्य मन की शांति और आत्म जागरूकता हेतु ध्यान की आदत विकसित करना, जो तनाव मुक्त वातावरण में जीवित रहने के लिए आवश्यक है। इससे संबंधित कुछ पहलें भी हैं, इन पहलों को भी देख लीजिए। एम योग ऐप, प्रधानमंत्री ने एम योग ऐप की घोषणा की जो विश्व एक विश्व एक स्वास्थ्य के लिए लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद करेगा। ऐप विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ और आयुर्वेद, योग और प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी और सिद्ध और होम्योपैथी आयुष मंत्रालय भारत सरकार के बीच सहयोग का परिणाम है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के लिए नई वेबसाइट भी बनी है। यह वेब वेब पोर्टल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस से संबंधित सभी अद्यतन और प्रासंगिक जानकारियां प्राप्त प्रदान करता है। यह एक सामाजिक आधार है जहां आगंतुकों के लिए चर्चाओं पर नजर रखने, उनमें भाग लेने के लिए सभी सोशल मीडिया इंटरैक्टिव प्लेटफॉर्म उपलब्ध हैं। पोर्टल आप देखिए महत्वपूर्ण वेब पेजों से जैसे स्वच्छ भारत, मेक इन इंडिया आदि से भी जुड़ा हुआ है। आप देखें खेल अनुशासन के रूप में मान्यता, तो आप देखिए हमारे खेल मंत्रालय ने विभिन्न खेल विषयों के वर्गीकरण की समीक्षा के बाद योग को एक खेल अनुशासन के रूप में मान्यता दी है और इसे दिसंबर 2015 में प्राथमिकता प्राथमिकता श्रेणी में रखा गया। सामान्य योग प्रोटोकॉल, तो आप देखिए आयुष मंत्रालय ने अपने सामान्य योग प्रोटोकॉल में प्राणायाम, नियम, आसन आदि को लोकप्रिय योग साधनों के तहत सूचीबद्ध भी किया है। योग में व्यवसायिक शिक्षा पाठ्यक्रम, तो आप देखिए beauty and wellness sector skill council में सीबीएसई स्कूलों के लिए योग में व्यवसायिक शिक्षा पाठ्यक्रम है। वी एंड आप देखिए डब्ल्यू एस एस सी को राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के तत्वाधान में एक गैर लाभकारी संगठन के रूप में स्थापित किया गया है। और विभिन्न कौशल पहले आप देखें तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जैसे जैसे विभिन्न कौशल पहलों के माध्यम से हजारों उम्मीदवारों को योग प्रशिक्षकों और अनुदेशकों के रूप में प्रशिक्षित किया गया है। और आप देखते हैं कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय की प्रमुख योजना है। फिट मूवमेंट इंडिया, योग भी फिट मूवमेंट इंडिया का एक हिस्सा है। और आप देखिए फिट इंडिया मूवमेंट एक राष्ट्रव्यापी अभियान है जिसका उद्देश्य लोगों को अपने दैनिक जीवन में शारीरिक गतिविधियों और खेलों को शामिल करने के लिए प्रोत्साहित करना है। तो इतनी जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी है। अगर इससे क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो जरूर आप लोग उसका आंसर दे पाएंगे। एक काम और करना है, आप लोगों को भी इससे जुड़ा रहना है, आप लोगों को भी yoga करता रहना करते रहना है, समझ रहे हैं।
चलिए और भी किसी टॉपिक के बारे में जानना हुआ करे तो उसके, उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लिया करेंगे। और देखिए जब भी कोई दिवस मनाया जाता है तो उसके बारे में सबसे पहले आप लोग यही याद रखा करिएगा कब मनाया गया वो पहली बार, और आप देखें क्या उसका महत्व है, क्या उद्देश्य है उसका, उस योग दिवस को मनाने का। और आप देखें जिस दिन को मनाया जाता है उसका क्या महत्व है, क्यों उसी दिन को चुना गया है। और फिर इसकी थीम आप लोग याद रखा करिएगा, पिछले साल की थीम रखा करिएगा, दो साल की रखा करिएगा और इस साल की, और पहली बार कब मनाया गया था उसके बारे में थोड़ी जानकारी आप लोग रख सकते हैं। और इससे संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट हैं तो उन्हें भी अपने पास रख सकते हैं। इतनी जानकारी रखेंगे तो कोई भी क्वेश्चंस आएगा तो उसका आंसर नहीं छूटेगा, आसानी से आप लोग उसका आंसर देने की स्थिति में रहेंगे। ठीक है।